serial killer अपनी खुशी के लिए किसी व्यक्ति को मारने के लिए कई बार वह एक पैटर्न का इस्तेमाल करते हैं। वे मारने की क्रिया को ऐसे देखते हैं जैसे यह किसी प्रकार की कला हो। कभी कभी लोगों को मारने के पीछे उनका एक मकसद होता है। भयानक, है ना? एक इंसान किस तरह से बर्बरता और हिंसा के साथ किसी को मौत के घाट उतार देता है। भारत में serial killer की मौजूदगी कोई नई बात नहीं है। भारत में इतिहास कुछ सबसे कुख्यात serial killer का गवाह रहा है, जिनके अपराधों ने इंसान को हिला के रख दिया है। amardeep sada इस लिस्ट में सबसे कम उम्र का एक serial killer आठ साल के इस लड़के ने तीन बच्चों को मार डाला। उसकी अपनी बहन जो केवल आठ महीने की थी, छह महीने की चचेरी बहन और उसी उम्र की एक और पड़ोसी। बदनामी से बचने के लिए उसके परिवार ने बहन और चचेरे भाई की मौत को छुपाया था। लेकिन जब पड़ोसी की बेटी की हत्या हुई तो पूरा गांव इस killer के खिलाफ भड़क गया और पुलिस बुला ली गई। उसने पुलिस के सामने कबूल किया कि वह इन बच्चों को एक सुनसान मैदान में ले गया था और उन्हें तब तक ईंटों से मारा जब तक वे मर नहीं गए। वह शवों को सूखे घास और पत्तों के ढेर के नीचे छिपा देता था। इस बच्चे ने बिना किसी डर या पछतावे के सब कुछ कबूल कर लिया। auto shankar मूल रूप से उसका नाम गौरी शंकर था। उसने तेजी से अवैध अरक, नारियल शराब के तस्कर और स्थानीय यौन व्यापार में भागीदार के रूप में कुख्याति प्राप्त की। हालांकि भारतीय सिलसिलेवार हत्यारों की इस सूची में जो चीज़ उनकी स्थिति को सुरक्षित करती है, वह है 80 के दशक में उनकी हिंसा की प्रवृत्ति। 1988 में छह महीने से अधिक समय तक शंकर ने एक भयानक अभियान शुरू किया। उन्होंने शुरुआत में अपने कार्यों का श्रेय सिनेमा के प्रभाव को दिया। हालांकि अपनी फांसी से ठीक एक महीने पहले उसने कुछ राजनेताओं के इशारे पर हत्याएं करने की बात कबूल की, जिन्होंने अपहृत लड़कियों का यौन उत्पीड़न किया था। अपनी गिरफ्तारी के बाद चेन्नई सेंट्रल जेल से भागने का साहस करने के बावजूद अधिकारियों ने बाद में उसे राउरकेला, ओडिशा में पकड़ लिया। उन्नीस सौ पचानवे में सेलम जेल में फांसी पर शंकर की मृत्यु हो गई। raman raghav, रमन, जिसे कभी-कभी psycho रमन के नाम से भी जाना जाता है, एक ऐसा चरित्र था जिसने साठ के दशक के दौरान मुंबई में झुग्गी झोपड़ियों के निवासियों को पीड़ा दी थी। वह अपने शिकार को डंडे से मारता था। गिरफ्तारी के समय रमन को सिजोफ्रेनिया का पता चला था, जबकि उसके पीड़ितों की संख्या तेईस बताई गई है। विशेषज्ञ भी केवल अनुमान ही लगा सकते हैं कि वास्तविक संख्या क्या है, क्योंकि उसकी स्वीकारोक्ति और मानसिक स्थिति बहुत संदिग्ध थी। यह एक रहस्य ही बना रहेगा, क्योंकि उन्नीस सौ में किडनी की समस्या के कारण रमन का निधन हो गया था। charles shobraj bikni killer अपनी कुख्याति के बावजूद charles shobraj अपने समय के सबसे कुख्यात भारतीय सिलसिलेवार हत्यारों में से एक है। 1975 से 1976 तक सक्रिय रहते हुए उसने दक्षिण पूर्व एशिया में विभिन्न स्थानों पर लगभग बारह हत्याएं कीं। सामान्य सिलसिलेवार हत्यारों के विपरीत शोभराज का एक मकसद था।
डकैती के माध्यम से अपनी असाधारण जीवन शैली को वित्त पोषित करना। वह अक्सर पर्यटकों और संभावित पीड़ितों का विश्वास ऐसी कठिन परिस्थितियाँ गढ़कर हासिल करता था, जिनसे वह उन्हें बचाता था और उसके बाद उनका शोषण करता था और उन्हें धोखा देता था। जिन महिलाओं की उसने हत्या की, उनमें से दो को फूलों वाली बिकनी पहने हुए पाया गया, जिससे उसका नाम bikni killer पड़ गया। निठारी किलर्स। निठारी हत्यारों को 16 से अधिक बच्चों के साथ दुष्कर्म, हत्या और अपहरण का दोषी पाया गया था। बता दें कि मोहिंदर सिंह पंधेर नोएडा का एक धनी व्यवसायी था, जिसे 2005 और 2006 के बीच निठारी गाँव में 16 लापता बच्चों की खोपड़ी की खोज के संबंध में उसके घर में काम करने सुरिंदर कोली के साथ गिरफ्तार किया गया था। इन दोनों पुरुषों पर दुष्कर्म, नरभक्षण, पीडोफिलिया और अंगों की तस्करी का आरोप लगाया गया था। इनमें से कुछ आरोप सच थे, जबकि अन्य महज अफवाह थे। कोली और पंडेर दोनों को 2017 में मौत की सजा सुनाई गई थी। बियरमैन अक्टूबर 2006 और जनवरी 2007 के बीच मुंबई में छह लोगों की हत्या कर दी गई और प्रत्येक मामले में पुलिस को पीड़ित की लाश के बगल में बियर की एक कैन मिली। इसके परिणाम स्वरूप उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि यह एक serial killer था। जनवरी 2008 में रविंद्र कंट्रोले को सातवीं हत्या का दोषी पाए जाने के बाद उन्हें दो अतिरिक्त बियरमैन पीड़ितों की मौत के लिए भी जिम्मेदार पाया गया। लेकिन 2009 में पर्याप्त सबूत नहीं थे, इसलिए उन्हें सभी आरोपों से बरी कर दिया गया। जबकि बियरमैन से जुड़ा रहस्य अस्पष्ट बना हुआ है, वह वर्तमान में मुंबई में एक रेस्तरां का मालिक है। thug behram सांख्यिकीय आंकड़ों के आधार पर thug behram इतिहास में सबसे विपुल भारतीय सिलसिलेवार हथियारों में से एक है। केवल लगभग 125 लोगों की हत्या करने की बात स्वीकार करने और यह बनाए रखने के बावजूद कि वह अन्य हत्याओं के समय घटनास्थल पर मौजूद था, उसे 1790 से 1840 के बीच 931 से अधिक लोगों की हत्या करने के रूप में उद्धृत किया जाता है। वह मध्य भारत में फैले कुख्यात ठगी संप्रदाय का एक प्रमुख सदस्य था। बेखबर पीड़ितों को लूटने से पहले ठग उनका औपचारिक रुमाल से गला घोंट देते थे। फिर वे यात्रा दलों पर कब्जा कर लेंगे। 1840 में उन्हें फांसी पर लटका दिया गया। संतोकबेन सरमन भाई जडेजा उर्फ godmother के खिलाफ हत्या के चौदह मामले दर्ज थे। From 1987 to 1996, संतोकबेन सरमन भाई जडेजा ने गुजरात के पोरबंदर इलाके में अपने पति की मौत का बदला लेने के लिए एक गिरोह को नियंत्रित किया। रिपोर्टों के अनुसार उसने अपने गिरोह के सदस्यों को प्रतिद्वंद्वी समूह के एक सदस्य को मारने के लिए प्रत्येक को एक लाख रुपए की पेशकश की, जिसके परिणाम स्वरूप उसके गिरोह के सदस्यों के खिलाफ 500 से अधिक मामले और उसके खिलाफ हत्या से संबंधित 14 मामले दर्ज किए गए। इतना सब करने के बाद भी उसने फ्रॉम 1990 टू 1995 विधायक के रूप में काम किया।
In 1999, Shabana Azmi starrer godmother Santokben Sarmanbhai Jadeja के जीवन और समय पर आधारित है। cyanide mohan मोहन कुमार, जिसे cyanide mohan के नाम से भी जाना जाता है, इसे 20 महिलाओं की हत्या के लिए जिम्मेदार ठहराया गया था। महिलाओं के साथ यौन संबंध बनाने के बाद वह महिलाओं को गर्भनिरोधक लेने के लिए बरगलाता था, जो वास्तव में साइनाइड की गोलियां थीं। 2005 से 2009 के बीच उसने करीब 20 महिलाओं की हत्या की थी। कहा जाता है कि वह कथित रूप से बैंक धोखाधड़ी और अन्य वित्तीय जालसाजी में भी शामिल था। दिसंबर 2013 में उसे मौत की सजा सुनाई गई थी। cyanide malvika केडी केम्पम्मा, जिसे cyanide malvika के नाम से भी जाना जाता है, भारत की पहली सजा याफ्ता महिला serial killer थी, जिसने छह महिलाओं की हत्या की थी। बैंगलोर में रहने वाली केडी केम्पम्मा, जिन पर 1999 और 2007 के बीच छह महिलाओं की हत्या करने का आरोप लगा था। उस पर आरोप था कि उसने निम्न मध्यम वर्ग की महिलाओं को टारगेट किया, जो घरेलू हिंसा का सामना कर रही थीं, और फिर उनका सामान भी लूट लिया। उसे 2007 में गिरफ्तार किया गया था और अब उसे आजीवन कारावास दिया गया है। चंद्रकांत झा, एक नेटफ्लिक्स डॉक्यूमेंट्री जिसका शीर्षक है भारतीय शिकारी, दिल्ली का कसाई, जुलाई 2022 में चंद्रकांत झा पर फोकस किया। फिल्म में झा की 1998 to 2007 के बीच हुई सिलसिलेवार हत्याओं की कुख्यात श्रृंखला को दिखाया गया है। ऐसा बताया जाता है कि उसने उनकी लाशों को टुकड़े टुकड़े कर दिया, उन्हें टोकरियों में भर दिया और पीड़ितों के क्षत विक्षत शवों को वर्षों तक तिहाड़ जेल के बाहर छोड़ दिया। वह वर्तमान में जेल में है और आजीवन कारावास की सजा काट रहा है। स्टोनमैन killer, यह भारतीय इतिहास की सबसे कुख्यात अनसुलझी हत्याओं में से एक है। यह जैक द रिपर पर भारत की अपनी राय के समान है। उनके सिर को एक बड़ी कुंद वस्तु से कुचल दिया गया था, जिसके कारण कलकत्ता के एक अखबार ने अज्ञात हत्यारे का नाम द स्टोन मैन रखा। हालांकि यह निश्चित रूप से बताना असंभव है, लेकिन यह अनुमान लगाया जा सकता है कि बाद की हत्याएं raman raghav और रिपर दोनों की नकल हत्याएं थीं। ए एम जयशंकर जयशंकर पर तीस बलात्कारों, पंद्रह हत्याओं का आरोप लगाया गया था और जेल जाने के बाद उन्होंने अपने अपराधों की सूची में जेल ब्रेक भी शामिल कर लिया। उसका प्रत्येक शिकार एक महिला थी और कहा जाता है कि उसने उन पर छुरे से वार किया था। उसे फिर से पकड़ लिया गया। दस साल की सजा हुई। 2006 से 2009 तक तमिलनाडु और कर्नाटक में उसने करीब 20 अपराध को अंजाम दिया। जेल में मुकदमे की प्रतीक्षा कर रहा था। 2018 में उन्होंने शेविंग ब्लेड से अपना गला काटकर आत्महत्या कर ली। रेणुका शिंदे एंड सीमा गावित। रेणुका शिंदे और उनकी बहन सीमा गावित की मां अंजनाबाई ने उन्हें छोटे लुटेरों के रूप में प्रशिक्षित किया। बहनों ने पाया कि अगर वे पकड़े गए तो वे बच्चों को बलि का बकरा या बचाव की पंक्ति के रूप में इस्तेमाल कर सकती हैं। फिर उन्होंने चोरी करने के लिए छोटे बच्चों को गुलाम बनाना शुरू कर दिया।
जो लोग उपद्रव मचाने लगे उन्हें हटा दिया गया। उन्होंने चौंकाने वाली बात यह भी कही कि उन्हें याद नहीं है कि नब्बे के दशक से पहले उन्होंने कितने बच्चों की हत्या की थी। यह बताया गया है कि दोनों ने 40 से अधिक बच्चों का अपहरण किया और 10 से अधिक की हत्या कर दी। फिर भी सटीक आंकड़ों को इंगित करना मुश्किल है। जब उन पर अपने अपराधों का आरोप लगाया गया तो यह जोड़ी 1955 के बाद से भारत में फांसी की सज़ा पाने वाली पहली महिला बनने जा रही थी। हालाँकि 2022 में उनकी सज़ा को आजीवन कारावास में बदल दिया गया। killer अक्कू यादव। एक स्थानीय गुंडे अक्कू यादव को तीन महिलाओं के साथ दुष्कर्म करने और उनकी हत्या करने के लिए जिम्मेदार ठहराया गया था। अक्कू यादव बत्तीस वर्षीय एक स्थानीय गुंडा था, जो एक दशक से अधिक समय से अपने क्षेत्र में महिलाओं का दुष्कर्म और उनकी हत्या करता था। यह दावा किया जाता है कि पुलिस ने उसके खिलाफ आरोपों को आगे बढ़ाने से इनकार कर दिया, क्योंकि वह उन्हें रिश्वत दे रहा था। नागपुर जिला न्यायालय के ठीक बाहर 200 से अधिक महिलाओं की भीड़ द्वारा उसे पीट पीट कर मार डाला गया था। उसे कई बार चाकू मारा गया और उस पर लाल मिर्च पाउडर और पत्थर फेंके गए। उनमें से एक महिला ने उसका लिंग भी काट दिया था।